Hello and welcome to my channel Apna Insurance Wala. Hello friends, आप सब जानते ही हैं कि पूरी दुनिया किस तरीके से बुरे दौर से गुजर रही है। कोरोना ने हमारी लाइफ, पूरी लाइफ को बहुत बुरा असर डाला है और हम सबको लाइफ में इस सिचुएशन से उबरने के लिए बहुत वक्त लग जाएगा। जिस तरह कोरोना की दूसरी लहर आई है, हम खुद को और अपने परिवार को इस बुरे दौर से निकालना है। इसके लिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इन बातों को फॉलो करो और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस मैसेज को ज़रूर शेयर करो। फ्रेंड्स, हम सबकी लाइफ में इस तरीके का दौर पहले कभी नहीं आया, इसलिए इन सब बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें। कभी भी खाली पेट ना रहें। कोशिश करें अगर आप फास्ट भी हैं तो कुछ ना कुछ ज़रूर खाते रहें, जिससे बॉडी में न्यूट्रिशन और पानी की कभी कभी ना पाएँ। फ्रेंड्स, दुश्मन भी तभी अटैक करता है जब वो आपको कमज़ोर पाता है, इसलिए बॉडी को कमज़ोर नहीं होने देना है। कोशिश करें ऐसी फैसिलिटीज़ का यूज़ ना करें जिनसे गले में कफ बन जाए, जैसे कि फ्रिज और एसी का इस्तेमाल कम से कम करें। हमेशा पानी के लिए गुनगुना पानी का ही इस्तेमाल करें, इससे इस्तेमाल करने से आपके गले में कफ नहीं बन पाएगा। आयुर्वेद काढ़ा का रोज़ इस्तेमाल करें, अपने शरीर के हिसाब से इसकी सही मात्रा को अपने रोज़ के रूटीन में शामिल करें, जिससे ये आपकी मेमोरी से कभी स्किप ना हो सके। अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने वाले प्रोडक्ट का यूज़ करते रहें। गिलोय जूस, तुलसी जूस, च्यवनप्राश का प्रयोग करें, जिससे किसी भी तरह के बाहरी इन्फेक्शन से बॉडी खुद ही खुद को डिफेंड करती रहे, उस इन्फेक्शन से सही तरह से आपकी बॉडी लड़ सके। दोस्तों, एक्सपेरिमेंट से पता चला है कि कोरोना वायरस के इफेक्ट को विटामिन सी बहुत कम कर देता है, तो कोशिश करें कि विटामिन सी वाले फ्रूट्स को जैसे संतरा, नींबू को अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल करें। कोशिश करें कि बहुत ज़रूरी काम हो तो तभी घर के बाहर जाएं, वरना घर पर ही रहें, और अगर बाहर जाना भी है तो मास्क लगा के ही जाएं। बार-बार अपने हाथों को साबुन से धोएं और अगर हाथ धोने की सिचुएशन में ना हो तो आप उसे सैनिटाइज भी कर सकते हैं। लोगों से उचित दूरी बनाए रखें और जितना हो सके भीड़ भाड़ वाले इलाके से आप दूर रहिए। अपने बैंक अकाउंट में चार माह तक के खर्चे के हिसाब से पैसे सेविंग अकाउंट में ज़रूर रखें और दो महीने के कैश पैसे आप अपने पास ज़रूर रखें, जिससे किसी भी सिचुएशन में आपको फाइनेंशियली वीक ना होना पड़े। अपना और अपने परिवार का स्वास्थ्य और जीवन बीमा ज़रूर करवाएं। स्वास्थ्य बीमा लेते समय आप ये याद रखें कि कोरोना को ऐड किया है या नहीं किया है। याद रखें, सरकारी आंकड़ों में आप सिर्फ एक नंबर हैं, पर आपके परिवार के लिए आप ही पूरी दुनिया है, इसलिए अपना ध्यान रखें। Stay safe, stay fit. Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.